Friends, welcome to VNP Campus. Uh, today we will discuss use of is am are, ठीक है ना। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बालक use of is am are, ठीक। और ये जो रहेगा वो सिंपल SENTENCE रहेगा। क्या रहेगा? सिंपल SENTENCE, ठीक। और देखिए सिंपल SENTENCE का मतलब होता है नॉन एक्शन वर्ब, ठीक। क्या होता है बालक? नॉन एक्शन वर्ब, जिसमें वर्ब के द्वारा ना कोई कार्यक्रम न किया जा रहा हो, ठीक है। जैसे मैं बोलूं कि मैं एक नेता हूं, तो मैंने अपने बारे में सिर्फ और सिर्फ आपको बताया है, ठीक है ना। ये सिंपल SENTENCE है। तो देखिए जैसे सिंपल SENTENCE को हम लोग पहले डिस्कस करने वाले हैं प्रेजेंट को, ठीक है ना। देखिए और इसका पहचान वाला करें अगर हिंदी में तो आपका है, हूँ, हो आता है, ठीक। इसको हम लोग हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं is am are को। डिस्कस करने वाले हम लोग हैं अफर्मेटिव, निगेटिव, इंटरोगेटिव और इंटरोगेटिव निगेटिव, ठीक है ना। तो हम लोग SENTENCES को बनाएंगे, ठीक है ना। आइए देखते हैं हम लोग। जैसे और एक बात और बालक, आई के साथ हम लोग इसमें एम लगाएंगे, ठीक है ना। और ही, सी, इट नाम और सिंगुलर NOUN। जैसे देखिए बॉय आपका सिंगुलर NOUN है और इसका प्लूरल NOUN हो जाएगा बॉयज, ठीक है। अगर बॉय देगा तो इज लगेगा और बॉयज दे देगा तो आर लगेगा, क्लियर है। जैसे चाइल्ड अगर दे दे तो आपको इज लगाना है और चिल्ड्रन दे दे तो आर लगाना है आपको, क्लियर है। देखिए मैंने नोट भी किया है यहाँ पे वी, यू, दे और प्लूरल NOUN रहे तो आर, ठीक। अब देखिए एक चीज मैंने नोट किया कि दो प्रॉपर NOUN अगर एंड से जुड़े हों, जैसे मैं ऐसे बोलूं राम एंड श्याम, देखिए जब राम एंड श्याम दे दे तो ये प्लूरल हो जाएगा तो आर हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि प्लूरल की पहचान ही होती है कि more than, more than one person are thing, एक से अधिक रहे। देखिए यहाँ पर राम एक NOUN हो गया, एक NOUN ये हो गया, तो ये क्या हो गए, एक से अधिक हो गए, तो ये भी क्या हो गया आपका प्लूरल हो गए। जब ये प्लूरल हो गए तो इनके साथ हम लोग प्लूरल वर्ब आर का प्रयोग करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं हम लोग। जैसे कि मैं SENTENCE आपके सामने लिखा हूं कि मैं खुश हूं, तो मैं किस माने होगा, आई, क्लियर है। खुश किस माने होगा, हैप्पी, तो हो जाएगा I happy then full stop, बस ये SENTENCE बन गया। एक चीज मैं और यहाँ पे नोट कर दे रहा हूँ, देखिए जैसे कि देखिए आई का मतलब होता है बालक मैं, वी का मतलब होता है हम या हम लोग, ठीक है ना। SENTENCE में अक्सर लोग सब्जेक्ट को भूल जाते हैं, ठीक है ना। तो वी माने हम या हम लोग। देखिए यू माने तुम या तुम लोग भी होता है, तुम या तुम लोग। अच्छा इसी माने आप भी होता है या तो आप लोग भी होता है, समझ रहे हैं आप लोग, आप या आप लोग। अब देखिए ही माने वह भी होता है और सी माने वह दोनों होता है, लेकिन ये जो होता है वो पुरुष के लिए होता है और ये जो होता है वो स्त्री के लिए होता है, ठीक। अब देखिए इट माने बालक यह और वह दोनों होता है, ठीक है ना। और ये नॉन लिविंग थिंग्स के लिए प्रयोग किया जाता है, नॉन लिविंग थिंग, ठीक है ना। नॉन लिविंग थिंग्स का मतलब क्या होगा, जो निर्जीव वस्तुएं हैं, ठीक। अब देखिए दे माने, अब दे माने वे भी होता है और वे लोग भी होता है, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं। अब इतने को आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या बाद में इसको उतार लीजिएगा, ठीक है ना। तो मैं इसको रफ कर दे रहा हूँ, बाकी जो Sentences आपके सामने लिखे हैं हम लोग उसका एक एक करके बनाते हैं, ठीक है ना। इसको मैं अब रफ कर दे रहा हूँ, ठीक। चलिए हम लोग इसको रफ कर दे रहे हैं, हाँ ठीक। ये हम लोगों ने इसको क्या कर दिया वाला, रफ कर दिया। आइए अब इसको हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। और सिंपल तरीके से इसको हम लोग बना लेते हैं, ठीक। हम्म चलिए बस इतना हो गया, बाकी इधर का रहने देते हैं, ठीक। चलिए देखिए जैसे कि मैंने लिखा है हम लोग अमीर है, देखिए तो हम लोग का स्पेलिंग क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। और देखिए सॉरी ये यहाँ पे एम रहेगा बालक, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, ठीक है ना, कोई बात नहीं। आई के साथ क्या लगेगा, एम लगेगा, तो I am happy, clear है। अब देखिए वी, वी के साथ क्या लगेगा, आर लगेगा, तो वी आर रिच हो गया। अब देखिए जैसे तुम लोग तैयार, तो तुम लोग का स्पेलिंग क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, ठीक है ना, यू और आर तैयार का स्पेलिंग हो जाएगा ready, R E A D Y, ठीक है ना, फुल स्टॉप। जैसे आप लोग खुश हैं तो आप लोग का स्पेलिंग क्या हो जाएगा वाले, यू ही हो जाएगा, ठीक है ना, you are happy, you are happy. जैसे वह अच्छी है, देखिए यहाँ अच्छी है, लड़की की बात कर रहे हैं ना, तो सी इज गुड ये हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए वह अच्छा है तो हो जाएगा ही इज गुड. जैसे यह मजबूत है, अब देखिए मजबूत है, यहाँ पे कुछ दिया हुआ नहीं है, तो यहाँ पर हम लोग इट का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना, it is strong, it is strong, clear है। देखिए देखिए सीता बीमार है तो सीता इज इल, राम दयालु है तो राम इज काइंड, क्लियर है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा is am are का प्रयोग, ठीक है। और देखिए लेकिन Sentences में अगर दे दे इस तरीके से, मैंने बता दिया था आपको, देखिए कि राम और मोहन, तो यहाँ पे दो प्रॉपर NOUN हो गए और जुड़े हुए एंड से तो प्लूरल हो जाएंगे। जैसे हो जाएगा कि राम एंड देखिए मोहन, राम एंड मोहन, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए आर लगेगा, आर गुड, क्लियर है। जैसे वे लोग तैयार, देखिए वे लोग का स्पेलिंग हो जाएगा दे, ठीक है, तो हो जाएगा दे आर रेडी, ठीक है। जैसे बच्चे तैयार है तो देखिए the children, the children are ready, ठीक है। जैसे राम और मोहन अमीर है, देखिए राम एंड मोहन आर रिच, ठीक है। जैसे बच्चे प्रसन्न हैं, बच्चे क्या हो जाएगा बच्चा, चिल्ड्रन हो जाएगा, ठीक है ना। The children, the children are happy, the children are happy. देखिए लड़के उदास हैं, देखिए boys, the boys are sad, हो गया। अच्छा अब देखिए जैसे इसमें दिया हुआ वाला कि मैं युवा और स्वस्थ हूँ। अब देखिए इसके बाद दिया सब्जेक्ट के बाद, ठीक है ना, इसका मैं यहाँ बना रहा हूँ तो हो जाएगा I am, I am. देखिए अब युवा क्या हो जाएगा, यंग, यंग एंड हेल्दी, समझ गए। अब देखिए यहाँ पे दिया फिर तुम धनी और दयालु हो, तो you are rich and kind, clear है। देखिए वे लोग थके और भूखे हैं, तो देखिए अब यहाँ पे मैं वे लोग का बना रहा हूं तो हो जाएगा कि they are tired, tired and, tired and hungry, हो गया। अच्छा हो सकता है आपको, आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, ठीक है ना, लेकिन आप साउंड सुन रहे हैं तो उसको क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है ना। और ये जो बचे हैं ये प्रैक्टिस के लिए आप भी करिएगा। जैसे घोड़े अच्छे हैं तो हम कर सकते हैं the horses are good, clear है। मोहन और सोहन, देखिए लेकिन ये दो नाम जब सब्जेक्ट के रूप में आ जाए तब ये प्लूरल हो जाएंगे, ठीक है ना। देखिए हाँ अब देखते हैं, जैसे कि मैंने लिखा है यहाँ पे कि मैं एक विद्यार्थी हूँ, तो हम इसका करेंगे कि अब देखिए यहाँ पर एक दे दिया है, अब ए हम लोग लगाएंगे, जैसे कि I am a student, I am a student. देखिए तुम एक गायक हो तो you are a singer, ठीक है। जैसे आप एक डॉक्टर हैं तो you are a doctor. वह एक अभियंता है, he is an engineer, ठीक है। अब देखिए इंजीनियर ये वावेल से साउंड शुरू होता है इसलिए इसमें एन लगाया जाता है, ठीक है ना। जैसे वह एक गायिका है तो शी is a singer, ठीक है। गीता एक नर्स है तो गीता is a nurse. हम लोग विद्यार्थी हैं, वी आर स्टूडेंट्स, ठीक है। वे लोग शिक्षक हैं तो they are teachers.
क्लियर है? अब देखिए अगर हम लोग बात करें बालक निगेटिव SENTENCE की, तो हमको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ इज, एम और आर के बाद हम लोग को नॉट ऐड कर देना है, ठीक। और इस तरीके से आपका निगेटिव SENTENCE बन जाएगा। क्लियर है इतना? बोलिए, किसी को दिक्कत इतने में? ठीक है, जैसे हम लोग देखते हैं कुछ SENTENCES को हम लोग बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको मैं रफ कर दे रहा हूँ, ठीक है ना। ठीक है, चलिए देखिए, जैसे हम लोग यहाँ कर लेते हैं, फिर मैं यहीं पर भी लिख दे रहा हूँ कि इज, एम और आर में क्या जोड़ देना हम लोग को, सिर्फ और सिर्फ नॉट को ऐड कर देना। जैसे इसमें देखिए दिया है कि मैं बुरा नहीं हूँ, ठीक है ना, मैं बुरा नहीं हूँ, तब क्या करेंगे हम लोग, ठीक है बालक, देखिए तो मैं का स्पेलिंग होगा आई, आई के साथ लगेगा एम, तो I am not bad. Clear है? जैसे तुम चालाक नहीं हो तो you are not clever. Clear है? अब देखिए आगे, जैसे हम लोग पागल नहीं हैं, तो देखिए हम लोग का spelling we are not mad. Clear है? राम गरीब नहीं है तो Ram are, sorry Ram is रहेगा, ठीक है ना, राम सिंगुलर सब्जेक्ट है तो क्या हो जाएगा वाला को इज हो जाएगा, तो राम इज नॉट पुअर, ठीक है। वे लोग तो देखिए दे हो जाएगा बिल्कुल, हाँ तो हो जाएगा दे आर नॉट ऑनेस्ट, ठीक है। आपको दिख रहा है यहाँ पे, चलो ये मैं एक बार देख ले रहा हूँ, हम्म बिल्कुल आपको दिख रहा है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब समझिए, अब यहाँ पर मैंने लिखा लड़के तैयार नहीं थे, तो सबका सेम एक ही तरह से बनाना, ठीक है ना। बाकी जितना मैं छोड़ रहा हूँ आप उसको कमेंट बॉक्स में बना के जरूर बताइएगा। देखिए यहाँ पे राम और रवि, देखिए ये सब्जेक्ट के रूप में आ गए, जब ये कर्ता के रूप में आ जाएँगे तब हम यहाँ पर आर का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। मैं डॉक्टर नहीं हूँ, ठीक है ना। देखिए जैसे राम और रवि उपस्थित नहीं है, उपस्थित का मतलब क्या हो जाएगा, प्रेजेंट, ठीक है ना, प्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है ना। और अनुपस्थित का क्या हो जाएगा, एब्सेंट हो जाएगा। देखिए डाकिया का हो जाएगा पोस्टमैन, क्या हो जाएगा, पोस्टमैन, ठीक है ना। चलिए अब ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ, इसका आप लोग बनाएँगे, ठीक है ना, कि बेईमान, देखिए बेईमान क्या हो जाएगा बताइए, डिसऑनेस्ट, ठीक है ना, डिसऑनेस्ट माने बेईमान हो जाएगा। देखिए अब रामू और गोपू ये सब्जेक्ट के रूप में आए, जब सब्जेक्ट के रूप में आएँगे तो सब्जेक्ट प्लूरल हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे हम लोग बेईमान नहीं है, रामू और गोपू नेता नहीं है, वह डरपोक नहीं है, बच्चे भूखे नहीं है, तुम लोग गलत नहीं हो, हम लोग नौकर नहीं है, गीता एक नर्स नहीं है, आप लोग एक अभियंता नहीं। देखिए इंजीनियर माने अभियंता होता है, ठीक है ना, मैंने यहाँ नोट भी कर दिया है। तो इन सारे SENTENCES का आप क्या करेंगे, बनाकर एक बार ट्राई करेंगे कि क्या आपको समझ में आया है कि नहीं आया है, ठीक है।
अब हम लोग बात करें बालक अगर इंट्रोगेटिव SENTENCE की, तो देखिए इंट्रोगेटिव SENTENCE दो टाइप्स के होते हैं। एक जिससे हम लोग कहते हैं यस या नो टाइप, यस या नो टाइप। ऐसे जो होते हैं जो हम लोग हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करते हैं और उनका रिप्लाई हम यस या नो में दे पाते हैं। तो जितना भी SENTENCE मैंने आपके सामने लिखा है वो सारे के सारे यस या नो टाइप वाले हैं, ठीक है ना। तो आइए हम लोग डिस्कस करते हैं और देखते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं कि क्या मैं अंधा हूं, तो पहले तो हम लोग ऐसे लिख लें। तो देखिए क्या पहले आ गया ना, तो अब देखिए क्या जब पहले आ जाए, यानी कि जब डब्ल्यू एच वाक्य के पहले आ जाए तो हम लोग क्या करेंगे, उसका स्पेलिंग न लिख के हम लोग हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करते हैं। तो हो जाएगा एम आई ब्लाइंड, क्लियर है। जैसे हम अगर मैं ऐसे लिखूं कि मैं अंधा हूं तो I am blind हो जाएगा। लेकिन जब कब का क्या कहाँ कैसे डब्ल्यू एच वर्ड पहले लग जाए तब हम लोग उसका हेल्पिंग वर्ब जो रहता है उसको हम लोग आगे कर देते हैं, ठीक है ना। तो एम आई ब्लाइंड, क्लियर है। अब देखिए कह रहा है कि क्या हम लोग गरीब हैं, तो अब देखिए क्या पहले आ गया है, लेकिन देखिए हम लोग का स्पेलिंग क्या हो जाएगा वाला, वो हो जाएगा वी। तो वी सिंगुलर है कि प्लूरल है, तो बिल्कुल प्लूरल है। तो इसका हेल्पिंग वर्ब क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है ना। तो आर वी पुअर, ठीक है ना। और ये सब लास्ट में क्वेश्चन मार्क रहेगा, ठीक है ना। हाँ ये टाइपिंग एरर है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क हो जाएगा, ठीक है ना। और इसमें भी हम लोग लास्ट में क्वेश्चन मार्क कर लेंगे, जैसे क्या तुम बहरे हो, ठीक है ना। देखिए तो हो जाएगा तुम है, तो हो जाएगा आर यू डीफ और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। क्या वो भूखा है, तो हो जाएगा आर सॉरी इज ही। देखिए अगर सिंगुलर सब्जेक्ट दिया हुआ ना, जब सिंगुलर दे बालक तो हम लोग इज का प्रयोग कर देंगे, ठीक है ना। तो हो जाएगा इज ही हंग्री। क्लियर है, आपको समझ में आ गया है। तो ये सारे SENTENCE मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ और आप इसका एक एक करके बनाएंगे, ठीक है ना। चलिए अब एक टॉपिक इसका ये है वाला कि इंट्रोगेटिव SENTENCE मैंने आपको बताया कि दो टाइप होते हैं। एक तो होते हैं कि आपका एच बी टाइप, जिसका नाम होता है यस या नो टाइप, यस या नो टाइप, ठीक है ना। लेकिन एक होता है जो होता है डब्ल्यू एच टाइप। इसका मतलब क्या होता है, जैसे हम दो SENTENCE समझते हैं, जैसे आपके सामने था ना कि देखो, जैसे कि मैं क्या मैं अंधा हूं, और एक SENTENCE मैं यही नोट करूं कि मैं क्यों अंधा हूं, अगर मैं ऐसे बोलूं तब देखिए ये SENTENCE के पहले आया है क्या, तो हम इसका क्या बना देते हैं, एम आई ब्लाइंड, यही बनता था लास्ट क्वेश्चन मार्क। लेकिन जब बीच में आ जाए क्यों, कब, कहाँ, क्यों, कैसे, तो हम उसका मीनिंग लिखते हैं। हम लोग लिखेंगे कि वाई एम आई ब्लाइंड, समझ में आ रहा है आपको? बोलिए। इस तरीके से हम लोग इन सारे SENTENCE को हम लोग बनाते हैं। क्लियर है ना कि वाई एम आई ब्लाइंड, जब बीच में SENTENCE आ जाता है तब। क्लियर है ना? देखिए, अच्छा कुछ SENTENCE ऐसे होते हैं बालक, जैसे कि मैं अगर ऐसे बोलूं कि दूध उजला होता है, तो ऐसे ऐसे सेंटेंसों को कैसे हम लोग बनाते हैं? तो देखिए ऐसे सेंटेंसों को हम भी हम लोग सिंपल SENTENCE से ही बनाते हैं। दूध का स्पेलिंग क्या हो जाएगा? Milk is white, milk is white, दूध उजला होता है। अब मैं बोलूँ दूध मीठा होता है तो बिल्कुल स्वीट हो जाएगा। क्लियर है? बाकी सब वही रहेगा, मिल्क इज स्वीट। जैसे दूध लाभदायक होता है तो दूध, मिल्क इज यूजफुल। क्लियर है? जैसे चीनी मीठी लगती है तो शुगर इज, शुगर इज मीठा क्या हो जाएगा? स्वीट, स्वीट हो जाएगा। ठीक है ना? क्लियर है? अब देखिए जैसे आदमी मरणशील होता है तो आदमी का स्पेलिंग क्या होता है? मैन होता है। देखिए तो मैन इज मोरल, ठीक है ना? तो हम लोग ऐसे करते हैं मैन इज मोरल। जैसे शिक्षक दयालु होते हैं तो शिक्षक क्या हो जाएगा बेटा? Teacher, T E A C H E R T, ठीक है ना? टीचर इज, अब देखिए दयालु क्या हो जाएगा? काइंड। क्लियर है? जैसे सूर्य गर्म होता है तो द सन इज हॉट, सूर्य गर्म होता है। तो ऐसे भी इन सेंटेंसों को हम लोग बनाते हैं, ठीक है ना? तो देखिए, तो आई होप आपको पूरा is am are का यूज समझ में आया होगा। मैं पूरा ओवरव्यू एक बार आपको दे दे रहा हूँ। देखिए हम लोग आई के साथ एम लगाते हैं, कब? जब हैं, हु या हो आता है, ठीक है। देखिए यू के साथ यू हो गया, वी हो गया और आपका दे हो गया, ठीक है ना, और प्लूरल NOUN हो गया, इनके साथ हम लोग आर लगाते हैं। क्लियर? अब देखिए कब लगाएंगे, वही जब आएगा आपका हैं, हम्म और आपका हो। ऐसे ही ही, सी, इट, और अगर नाम आ जाए किसी व्यक्ति का तो हम लोग लगाते हैं इज। कब लगाते हैं? जब SENTENCE में हो, हैं, हम्म, हो आपका। क्लियर है? निगेटिव SENTENCE में क्या करेंगे, इन्हीं इज, एम और आर के बाद हम लोग नॉट को ऐड कर देंगे। क्लियर है? अब देखिए कुछ ऐसे और भी होते हैं बालक, जैसे हम लोग इंट्रोगेटिव निगेटिव की बात करें, ठीक है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं इंट्रोगेटिव निगेटिव। इसको हम लोग कैसे बनाएं? देखिए तो करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ आपको सब्जेक्ट के बाद आपको नॉट लगा देना है, ठीक है ना। जैसे मैं एक SENTENCE आपको दे रहा हूँ, देखिए इसे वही वाला कि क्या मैं अंधा नहीं हूँ, अगर मैंने ऐसे बोल दिया तो मैं क्या बनाऊंगा। देखिए तो एम आई, अब एक सब्जेक्ट आई हो गया आपका, इसके बाद हम लोग नॉट लगा देंगे, am I not blind. Clear है? अच्छा इसी को अगर मैं ऐसे बोलूं कि मैं क्यों अंधा नहीं हूँ। देखिए तो SENTENCE के बीच में क्यों आ गया, तो सबसे पहले हम लोग इसका मीनिंग लिखेंगे, then helping verb, then subject, और सब्जेक्ट के बाद हम लोग नॉट लगा देंगे, ठीक है ना। Why am I not blind, clear है। तो इस तरीके से आपका ये SENTENCES बन जाएगा सब, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day. Channel पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।